भक्ति क्रोध एक आवश्यक विषय वाणी पीटिया से जब भक्त के हृदय में भक्ति और क्रोध का मिश्रण हो जाता है तो उस स्वाद को रौद्र भक्ति रस कहा जाता है। जैसे ही कोई निंदा करता है कि मैं भगवान हूँ, कोई भगवान नहीं है, तुरंत एक भक्त को बहुत गुस्सा आना चाहिए क्योंकि वह झूठी बातों का प्रचार कर रहा है। वह परमेश्वर की निंदा कर रहा है कि वह परमेश्वर को बहुत सस्ता बना रहा है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स डिवोशनल लिंकर श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। एक भक्त आमतौर पर बहुत विनम्र और नम्र होता है और वह किसी के साथ झगड़ा करने में अनिच्छुक होता है, न ही वह किसी से ईर्ष्या करता है। हालांकि एक शुद्ध भक्त तुरंत क्रोध से आग बबूला हो जाता है जब वह देखता है कि भगवान विष्णु या उनके भक्त का अपमान किया गया है। श्रीमद् भागवत चार दशमलव एक चार बत्तीस पाँच प्रत्यक्ष मधुर स्वरों के अलावा सात अप्रत्यक्ष स्वर हैं जिन्हें उसी आश्चर्य, वीरता, करुणा, क्रोध, विपत्ति और भय के नाम से जाना जाता है। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला उन्नीस दशमलव एक आठ छह प्रत्यक्ष भक्ति सेवाएं इस प्रकार हैं: तटस्थता, दासता, बंधुत्व, पितृत्व और वैवाहिक प्रेम। अप्रत्यक्ष भक्ति सेवा हंसी, करुणा, क्रोध, शिष्टता, भय, विस्मय और विभत्सता में विभाजित हैं। इसलिए भक्ति सेवा को बारह प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है, जिनमें से प्रत्येक का एक अलग रंग है। रंग सफेद, बहुरंगी, नारंगी, लाल, हल्का हरा, भूरा, पीला, मटमैला, धुएं के रंग का, गुलाबी, काला और बादलदार हैं। बारह विभिन्न प्रकार के पारलौकिक हास्य भगवान के विभिन्न अवतारों द्वारा नियंत्रित होते हैं, जैसे कपिला, माधव, उपेंद्र, नृसिंह, नंदनंदन, बलराम, कूर्म, कल्कि, राघव, भार्गव, वराह और मत्स्य। भक्ति का अमृत अध्याय चौंतीस। कृष्ण की दिव्य दया से कभी किसी को इनकार नहीं किया जाता जिसने उनकी सेवा की है, चाहे वासना, क्रोध, भय या शुद्ध प्रेम के माध्यम से। चैतन्य चरितामृत में कहा गया है कि यदि कोई कृष्ण की सेवा करना चाहता है और साथ ही अपनी कामुक इच्छाओं को भी संतुष्ट करना चाहता है तो कृष्ण स्थिति को संभाल लेंगे, ताकि भक्त अपनी कामुक इच्छाओं को भूल जाए और पूरी तरह से शुद्ध हो जाए और लगातार व्यस्त रहे प्रभु की सेवा। कृष्ण पुस्तक अध्याय अड़तालीस। भगवान सर्वोत्कृष्ट हैं और इस प्रकार वे किसी भी अवस्था में पूर्ण हैं। उनका क्रोध गुणात्मक भौतिक प्रकृति के गुणों के भीतर एक बद्ध जीव के क्रोध के समान नहीं है, क्योंकि वह पूर्ण है। उसका क्रोध और आनंद दोनों एक समान हैं। उनका क्रोध भौतिक प्रकृति के तीन गुणों में प्रदर्शित नहीं होता है। ये केवल अपने भक्त के प्रति उनके मन के झुकाव का संकेत है, क्योंकि यही उनका दिव्य स्वभाव है।
इसलिए भले ही वो क्रोधित हो, क्रोध की वस्तु धन्य है। वह सभी परिस्थितियों में अपरिवर्तित रहता है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव सात चौंतीस। जब भगवान क्रोधित होते हैं या किसी राक्षस को मारते हैं तो भौतिक रूप से यह प्रतिकूल लग सकता है, लेकिन आध्यात्मिक रूप से ये उनके लिए एक आनंदमय आशीर्वाद है। इसलिए शुद्ध भक्त भगवान के क्रोध और उनके आशीर्वाद के बीच कोई अंतर नहीं करते हैं। वे दोनों को दूसरों और स्वयं के साथ भगवान के व्यवहार के संदर्भ में देखते हैं। भक्त किसी भी परिस्थिति में भगवान के आचरण में दोष नहीं देखता। श्रीमद् भागवत चार दशमलव छह छियालीस। ये उचित है, जब विष्णु या वैष्णव का अपमान किया जाता है तो क्रोधित होना चाहिए। भगवान चैतन्य, जो हमेशा अहिंसा, नम्रता और नम्रता का उपदेश देते थे, भी तब क्रोधित हो गए जब नित्यानंद को जगाई और मधाई ने नाराज कर दिया और वे उन्हें मारना चाहते थे। जब विष्णु या वैष्णव की निंदा या अपमान किया जाता है तो व्यक्ति को बहुत क्रोधित होना चाहिए। श्रीमद् भागवत चार दशमलव चार दस। भगवान असीमित हैं और इसलिए उनकी इच्छाएं भी असीमित हैं। भगवान को छोड़कर सभी जीव हर दृष्टि से सीमित हैं, तो फिर सीमित कैसे असीमित की इच्छाओं को पूरा कर सकता है? निष्कर्ष यह है कि परम भगवान के पास न तो वासना है और न ही क्रोध, और यदि कभी-कभी परम भगवान द्वारा वासना और क्रोध का प्रदर्शन भी होता है तो इसे पूर्ण आशीर्वाद माना जाना चाहिए। श्रीमद् भागवत दो दशमलव सात सात।